नमस्कार दोस्तों, करंट अफेयर सीरीज में मैं चंद्रहास cassclasses में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा cassclasses का परिवार अच्छा होगा और बहुत ज़बरदस्त तरीके से आने वाले SSC अथवा HSSC के एग्जाम की तैयारी भी कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आपकी उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए बहुत ही शानदार तरीके से मैं करंट अफेयर की क्लास लेके आया हूं। आप हमारे साथ में वीडियो पर अंत तक बने रहना और जबरदस्त तरीके से हम करंट अफेयर पढ़ेंगे, बहुत ही शानदार तरीके से हम सीखेंगे। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने? आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में भारत के हाल ही में भारत के भारत के जापान में जापान में जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? बहुत शानदार क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है साथियों। क्वेश्चन ये अपने पास में, हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? तो हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? तो दोस्तों आप बता देना सीबी जॉर्ज बने हैं, सीबी जॉर्ज। हाल ही के अंदर हाल ही के अंदर यदि जिक्र किया जाए कि हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने, तो हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत जो बने हैं वो सीबी जॉर्ज बने हैं, सीबी जॉर्ज। हाल ही में हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत, हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? तो दोस्तों आप बता देना सीबी जॉर्ज बने हैं, सीबी जॉर्ज जापान में भारत के नए राजदूत बने हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन याद रखिएगा। हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? तो आप बताएंगे सीबी जॉर्ज। और ये सीबी जॉर्ज दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईएफएस अधिकारी है, आईएफएस अधिकारी है, ये ध्यान रखिएगा। जापान का जिक्र आया है तो दोस्तों जापान की राजधानी टोक्यो है और विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर भी कौन सा है? तो आप बता देना दोस्तों, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर भी टोक्यो है। टोक्यो का जिक्र किया जाए तो दोस्तों ये टोक्यो कौन से द्वीप के ऊपर स्थित है? तो आप बताएंगे होन्शु द्वीप के ऊपर, जो जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। जापान का सबसे बड़ा द्वीप का जिक्र किया जाए तो दोस्तों जापान का सबसे बड़ा द्वीप होन्शु द्वीप है और उसी होन्शु द्वीप के ऊपर जापान की राजधानी टोक्यो स्थित है। इसी होन्शु द्वीप के ऊपर दोस्तों हिरोशिमा शहर भी स्थित है और ये जो हिरोशिमा शहर स्थित है, ये जो हिरोशिमा शहर स्थित है, यहाँ पर बम पड़ा था 6 अगस्त 1945 में, 6 अगस्त 1945 में। और उस बम का नाम क्या था? तो दोस्तों आप बता देना लिटिल बॉय उस बम का नाम हुआ करता था। लेकिन नागासाकी का जिक्र करें कि नागासाकी के ऊपर बम कब पड़ा था, तो साथियों आप बता देना 9 अगस्त 1945 में। और नागासाकी के ऊपर जो बम पड़ा था उसका नाम क्या था? फैट मैन था, फैट मैन। और नागासाकी कौन से द्वीप के ऊपर है? तो दोस्तों आप बता देना क्यूशू द्वीप के ऊपर, क्यूशू द्वीप के ऊपर।
ध्यान रखिएगा, बड़ा शानदार क्वेश्चन है। हाल ही में भारत और जापान, भारत के, के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? हाल ही में भारत के जापान में नए राजदूत कौन बने हैं? तो जापान में नए राजदूत बने हैं दोस्तों, उसका नाम सीबी जॉर्ज है। उन्नीस सौ तिरानवे बैच का आईएफएस अधिकारी है। जापान की राजधानी टोक्यो है और विश्व में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला शहर भी कौन सा है? तो विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर भी टोक्यो है। ध्यान रखिएगा, जापान की राजधानी जो टोक्यो है वो कौन से द्वीप के ऊपर स्थित है? होन्शू द्वीप, जो जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। और इसी होन्शू द्वीप के ऊपर हिरोशिमा शहर भी स्थित है। और इस हिरोशिमा में बम पड़ा था 6 अगस्त 1945 में, लिटिल बॉय नाम का। एक नागासाकी पड़ता है, नागासाकी, नागासाकी जो 9 अगस्त 1945 में बम पड़ा था जिसके ऊपर, और उस बम का नाम क्या है? फैटमैन। नागासाकी कौन से द्वीप के ऊपर स्थित है? तो आप बताओगे दोस्तों क्यूशू द्वीप के ऊपर स्थित है। लेकिन हाल ही में भारत और जापान के बीच, हाल ही में भारत और जापान की जो नेवी है इसके बीच में एक सैन्य अभ्यास चल रहा है, नौसेना अभ्यास। हाल ही में भारत और जापान की नेवी के बीच जो नौसेना अभ्यास चला हुआ है वो कहां पर चला हुआ है? तो दोस्तों आप बता देना बंगाल की खाड़ी में। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और जापान के बीच, भारत और जापान की नौसेना के बीच में जो संयुक्त अभ्यास चला हुआ है वो कहां पर चला हुआ है? तो दोस्तों आप बता देना जापान के अंदर, जो बंगाल की खाड़ी है ना, वहां पर चला हुआ है। नेवी का जिक्र आया तो दोस्तों अपन नेवी डे कब मनाते हैं? तो 4 दिसंबर को नेवी डे मनाते हैं। और प्यारे साथियों जिक्र यदि नेवी का आया है तो ध्यान रखिएगा वर्तमान में भारत के नेवी के चीफ कौन है? आर हरि कुमार वर्तमान में इंडियन जो नेवी है उसके चीफ है। ठीक है, यहां तक क्वेश्चन क्लियर हो जाना चाहिए, किसी को भी किसी प्रकार का डाउट नहीं रहना चाहिए। फिर भी यदि आपकी तरफ से डाउट होता है तो आप कमेंट कीजिए, किसी भी प्रकार का दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके सभी कमेंटों का रिप्लाई भी करूंगा। ये बहुत शानदार तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ रहे हैं, किसी प्रकार का डाउट आपके दिल और दिमाग में नहीं रहना चाहिए दोस्तों। कौन सी राज्य सरकार ने हाल ही में मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू की है? किस राज्य सरकार ने? क्वेश्चन ये है दोस्तों अपने पास में, किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री, किस राज्य सरकार ने दोस्तों मुख्यमंत्री गोवंश, मुख्यमंत्री, किस राज्य सरकार ने दोस्तों मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा, किस राज्य सरकार ने दोस्तों मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा, मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू की है, योजना शुरू की है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना स्टार्ट की है? बहुत शानदार क्वेश्चन है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू की है? तो आप बताएंगे किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना स्टार्ट की है? तो दोस्तों आप बता देना छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार ने। गोवंश का मतलब समझ रहे हो, गायों के लिए मोबाइल चिकित्सा। यदि आपकी गाय बीमार हो जाती है, कोई गाय दुर्घटना के साथ में घायल हो जाती है, कोई गौशाला में गाय बीमार हो जाती है, उन सभी का इलाज करने के लिए छत्तीसगढ़ की सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना स्टार्ट की है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का जिक्र करें तो दोस्तों छत्तीसगढ़ 2000 में बना था और ये जो छत्तीसगढ़ है, ये जो छत्तीसगढ़ है इसका मुख्यमंत्री कौन है? तो आप बता देना भूपेश बघेल। भूपेश बघेल यहाँ का मुख्यमंत्री है। और छत्तीसगढ़ का गवर्नर का जिक्र करें तो आप बता देना सुश्री अनसुईया, अनसुईया उइके, सुश्री अनसुईया उइके ये यहाँ की गवर्नर है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय कहाँ बनाया जाएगा? हाल ही में दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा, दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा, हाल ही में दुनिया का जो सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय, दुनिया का सबसे बड़ा दोस्तों हड़प्पा संस्कृति जो संग्रहालय है ये कहाँ बनाया जाएगा? हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय कहाँ बनाया जाएगा? तो दोस्तों आप बता देना दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय है वो राखी गढ़ी में बनेगा। और राखी गढ़ी दोस्तों कहाँ है? हरियाणा में। और हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो आप बता देना मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर ये हरियाणा का मुख्यमंत्री है। और राज्यपाल कौन है? तो आप बताएंगे बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय ये हरियाणा का राज्यपाल है। ध्यान रखना, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है ये कि दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय, दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता से RELATED जो संग्रहालय है ना, वो दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय कहाँ बनेगा? तो दोस्तों आप बता देना राखी गढ़ी में। राखी गढ़ी कहाँ है? हरियाणा में। और ये जो संग्रहालय है ये हरियाणा में बनेगा, तो हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा का राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों आप बता देना बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा का राज्यपाल है। लेकिन राखी गढ़ी कहाँ है? तो आप बताएंगे दोस्तों ये हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है, हिसार जिले में स्थित है राखी गढ़ी। और यहाँ राखी गढ़ी से कौन से ऋषि का संबंध रहा है? जमदाग्नि ऋषि का संबंध रहा है। जगमदाम जमदाग्नि ऋषि जो भगवान परशुराम के फादर हुआ करते थे। क्लियर है ना? किसी भी प्रकार का डाउट आपके मन में नहीं रहना चाहिए, फिर भी डाउट है तो कमेंट कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। बहुत शानदार तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीके से सारे पॉइंट क्लियर होने जाने चाहिए आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पर्सन क्या है अपने पास में वो एक बार देखें। बहुत बढ़िया पर्सन है, एकदम बेहतरीन। हाल ही में पहला राजा मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया है? हाल ही में पहला राजा मिर्च महोत्सव, हाल ही में राजा कह दे या नागा कह दे, दोनों मानने पड़ेंगे आपको। हाल ही में राजा मिर्च जो फेस्टिवल है ना, मिर्च महोत्सव है, ये फर्स्ट कहाँ मनाया गया है? हाल ही में पहला, ध्यान रखिएगा, हाल ही में पहला राजा मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो दोस्तों आप बता देना नागालैंड में मनाया गया है, नागालैंड में। और नागालैंड का कौन सा गांव है जिसके अंदर ये मनाया गया है? तो आप बता देना भाई साहब सही हामा।
सेही आमा गांव है, सेही हामा गांव, इस सेही आमा गांव के अंदर ये नागालैंड के अंदर मनाया गया है। तो क्वेश्चन ये है अपने पास में कि हाल ही में भारत का पहला कह दे या पहला राजा नागा मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो दोस्तों आप बता देना नागालैंड के सेही हामा गांव में। सेही हामा एक गांव पड़ता है, वहां पर ये मनाया गया है। नागालैंड का जिक्र करें तो नागालैंड जो उन्नीस सौ तिरसठ में बना था, जिसका मुख्यमंत्री कौन है? तो दोस्तों आप बता देना जिसका मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो है, नेफ्यू रियो जिसका मुख्यमंत्री है, ध्यान रखिएगा। और नागालैंड को पहले किस नाम से जानते थे? तो नागा हिल्स तुएमसांग, नागा हिल्स, इसे पहले किस नाम से जानते थे? नागा हिल्स तुएनसांग के नाम से जानते थे। नागा हिल्स, नागा हिल्स तुएनसांग, तुएनसांग ये नागालैंड का पुराना नाम है, ध्यान रखना दोस्तों। नागालैंड का पुराना नाम करे जिक्र करे तो नागा हिल्स तुएनसांग, नागा हिल्स तुएनसांग ये नागालैंड का पुराना नाम है। लेकिन नागा हिल्स तुएनसांग का नाम बदल के नागालैंड कब हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में। राज्य कब बना था? उन्नीस सौ तिरसठ में। राजकीय भाषा क्या है? इंग्लिश है। और मुख्यमंत्री कौन है? नेफ्यू रियो है। और नागालैंड के कौन से गांव में हाल ही में राजा मिर्च महोत्सव अथवा नागा मिर्च महोत्सव मनाया गया? तो सेही हामा गांव में, सेही हामा गांव पड़ता है वहां पर। हाल ही में pension, pension at your door stop पहल, भाई पेंशन, हाल ही में पेंशन, हाल ही में पेंशन एट योर, हाल ही में pension at your door stop, door, door step, door step पहल की शुरुआत कहाँ की गई है? तो दोस्तों आप बता देना मुंबई में की गई है, मुंबई में। भाई बहुत शानदार क्वेश्चन है कि pension at your door stop step पहल की शुरुआत कहाँ की गई है? तो दोस्तों आप बता देना मुंबई में। और मुंबई का जिक्र करें तो कहाँ है? महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री यदि आपसे पूछे दोस्तों तो महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ शिंदे है, एकनाथ शिंदे। महाराष्ट्र का राज्यपाल यदि पूछा जाए तो महाराष्ट्र का राज्यपाल कौन है, गवर्नर कौन है? तो भगत सिंह कोश्यारी है। लेकिन मुंबई जो भारत की आर्थिक राजधानी भी है, मुंबई जो भारत की आर्थिक राजधानी भी है, और मुंबई के लिए ऐसा कहा जाता है कि यहां पर कभी सूर्य छिपता ही नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। तो pension, pension at your door step पहल की शुरुआत किसने की है? मुंबई में की गई है। लेकिन यहां कहा जाता था कि मुंबई में कभी सूर्य छिपता ही नहीं है, और अब भाई साहब ऐसा छिप गया कि सारे बॉलीवुड को अकल ठिकाने आ गई, भाई साहब मुंबई के अंदर सूर्य छिपता है या नहीं छिपता ना, सारी फिल्मों का इलाज हो रहा है भयंकर तरीके से। हाल ही में भारत व जापान के बीच, चलो ये तो हो गया अपना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए किसे नामित किया है? अपनी जो राष्ट्रपति है ना, अपनी जो राष्ट्रपति है जिसका नाम द्रौपदी मुर्मू है, इस राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए, दोस्तों राज्यसभा के लिए किसे नामित किया है? राष्ट्रपति जो है अपनी द्रौपदी मुर्मू, उसने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए किसे नामित किया है? तो दोस्तों राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए किसे नामित किया है? तो आप बता देना गुलाम, गुलाम अली को, गुलाम अली को नामित किया है। भाई राज्यसभा के अंदर ना राष्ट्रपति 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। राज्यसभा के अंदर राष्ट्रपति जो होता है वो 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो ऐसे ही जो अपनी राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू, जिसका संबंध उड़ीसा से है, जिसका मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है उड़ीसा का, ध्यान रखना, और राज्यपाल गणेशी लाल है। लेकिन जम्मू कश्मीर से राज्यसभा में किसे चुना गया है? तो गुलाम अली को चुना गया है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू नई राष्ट्रपति बनी है, तो ध्यान रखिएगा ये रा-, राष्ट्रपति कौन से नंबर की है? 15वें नंबर की। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो रामनाथ कोविंद का स्थान लिया है। और ये द्रौपदी मुर्मू जो उड़ीसा की है और जो भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति भी है, ध्यान रखिएगा। जिसने शपथ कब ली थी? तो 25 जुलाई 2022 में जिसने राष्ट्रपति की शपथ ली थी। ठीक है, क्लियर हो जाने चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई डाउट आपके दिल और दिमाग में नहीं रहना चाहिए। तो हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए किसे चुना है? तो आप बता देना गु-, गुलाम अली को चुना है, गुलाम अली को चुना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। यूएई की प्रमुख स्वास्थ्य सेवा कंपनी बुर्जिल होल्डिंग्स, बुर्जिल होल्डिंग्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर तैयार किया, बनाया है? भाई अपने पास में एक बुर्जिल होल्डिंग के नाम से, बुर्जिल होल्डिंग्स के नाम से एक स्वास्थ्य कंपनी है, स्वास्थ्य सेवा कंपनी है, स्वास्थ्य सेवा मतलब मेडिकल से RELATED कंपनी है, स्वास्थ्य सेवा कंपनी है। और ये कंपनी दोस्तों कहाँ की है? तो ये जो बुर्जिल होल्डिंग्स कंपनी है ना, ये यूएई की है, यूनाइटेड जो अरब अमीरात है, संयुक्त अरब अमीरात है, वहां की कंपनी है। तो यूएई की एक स्वास्थ्य सेवा कंपनी बुर्जिल होल्डिंग्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों आप बता देना शाहरुख खान को नियुक्त किया है, शाहरुख खान को। ठीक है, क्लियर रखिएगा, शाहरुख खान को बनाया है। अब हम वो क्वेश्चन करेंगे जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो static gk के अंदर आते हैं। शक संवत की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? शक संवत की शुरुआत कब हुई थी? तो शक संवत की शुरुआत 78 ईस्वी पूर्व, 78 ईस्वी पूर्व ये शक संवत की शुरुआत हुई थी। और किसने की थी? तो दोस्तों आप बता देना कनिष्क ने की थी, कनिष्क ने। कहने का मतलब कहने का मतलब मेरे प्यारे साथियों, आप सारे ध्यान रखना कि शक संवत की शुरुआत अठहत्तर ईसा पूर्व होती है। कौन करता है? कनिष्क करता है। आज जो आपका राष्ट्रीय कैलेंडर है ना, वो इसी शक संवत के ऊपर ही आधारित है। आज का जो कैलेंडर है शक संवत, और भारत सरकार ने शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर, 22 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में अपनाया था। नेक्स्ट पॉइंट, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? अमेरिका, अमेरिका का दोस्तों राष्ट्रीय खेल का जिक्र करें तो अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आप बता देना बेसबॉल। ये बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट अपने पास में हाफ मैन कप का संबंध, हाफ मैन जो कप है इसका संबंध किससे है? तो हाफ मैन कप का संबंध दोस्तों किससे है? तो आप बता देना टेनिस से। हाफ मैन जो कप है ना, हाफ मैन कप, इसका संबंध कौन से खेल से है? तो दोस्तों हाफ मैन कप का संबंध टेनिस से है। क्यू शब्द का संबंध किससे? क्यू, जो क्यू शब्द है, इस क्यू शब्द का संबंध किससे है? तो आप बता देना बिलियर्ड्स से, बिलियर्ड्स, बिलियर्ड्स से इसका संबंध है। बिलियर्ड्स, बिलियर्ड्स से संबंधित क्यू जो वर्ड है, क्यू वर्ड, इसका संबंध कौन से खेल से है? तो आप बता, बता देना दोस्तों बिलियर्ड्स से इसका संबंध है। जहांगीर के दरबार में पक्षियों के चित्र बनाने वाला महान चित्रकार कौन था? भाई एक मुगल सम्राट है जहांगीर, जो पक्का नशेड़ी था। इस जहांगीर के दरबार में पक्षियों का चित्र बनाने वाला, पक्षियों का चित्र बनाने वाला व्यक्ति कौन था? महान चित्रकार कौन हुआ करता था? तो मंसूर, मंसूर हुआ करता था। जहांगीर के दरबार में पक्षियों का चित्र बनाने वाला व्यक्ति मंसूर था, मंसूर। ब्लैक होल घटना कलकत्ता में किसके शासनकाल के दौरान घटी थी? भाई ब्लैक होल घटना, ब्लैक होल घटना क्या है दोस्तों कि एक कोठड़ी के अंदर 18 बाई 12 की एक कोठरी थी और उस कोठरी के अंदर 146 लोगों को बंद कर दिया। 18 बाई 12 में 146 लोगों को, जिसमें लगभग 22-23 लोग जिंदा बचे थे, वरना मारे गए थे रात में सारे। ये घटना कब की है दोस्तों? सोलह सौ छप्पन की, सत्रह सौ छप्पन की, सॉरी सत्रह सौ छप्पन की ये घटना है। और ये ब्लैक होल जो घटना है ये किसके शासनकाल के दौरान हुई थी? तो सिराजुद्दौला के शासनकाल की। ये उस समय बंगाल का नवाब हुआ करता था। ब्लैक होल की घटना है वो कलकत्ता में दोस्तों कब हुई थी? सत्रह सौ छप्पन में। किसके शासनकाल में हुई थी? तो सिराजुद्दौला के शासनकाल में हुई थी। तो प्यारे साथियों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो ही शेयर करना, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो शेयर करना, वरना रहने देना, ठीक है। आपके शेयर करने से ना करने से मुझे कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है, ध्यान रखना। ऐसा नहीं है कि आपने शेयर कर दी तो कर मैं फॉर्च्यूनर में चलूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप मेरे साथ में बस बने रहें, इतना ही काफ़ी है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।